हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। आज हम एक नया टॉपिक और इम्पोर्टेंट टॉपिक समावेशी शिक्षा समझेंगे। क्या होता है समावेशी शिक्षा और इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी और ये हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण होता है, ये सारी चीज़ों को हम ध्यान में रखेंगे। सबसे पहले हम इसका अर्थ समझें। समावेशी शिक्षा जिसे हम इंक्लूसिव एजुकेशन कहते हैं, इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ ये होता है कि इसमें सभी प्रकार के बच्चों को शामिल किया जाता है, किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता है। समावेशी शिक्षा का सिद्धांत ही है सभी के लिए समान शिक्षा। समझेंगे समावेशी शिक्षा को तो सबसे पहले समावेशी शिक्षा क्या करता है? समावेशी शिक्षा जो दिव्यांग बच्चे होते हैं और जो सामान्य बच्चे होते हैं, दोनों को ही क्या देता है? प्राथमिकता देता है। दोनों में ये भेदभाव नहीं करता है। ध्यान से सुनते चलेंगे और नोट्स भी बनाते चलेंगे। तो सबसे पहली चीज ये क्या करता है, जो सामान्य बालक होते हैं, सामान्य और आपके जो दिव्यांग बच्चे होते हैं, इन दोनों में क्या करता है, कोई भी भेदभाव नहीं करता है, इनको ये समान रूप से शिक्षा प्रदान करता है। अगर इसकी हम प्रारंभ की बात करें तो भारत में ये कब आया था? तो भारत में यह भारत में यह अठारह सौ छियासी भारत में यह अठारह सौ छियासी और सतासी के बीच आया था। क्यों लाया गया था इसे? क्योंकि उस वर्ष अनुभव किया गया कि बच्चों के साथ भेदभाव ना हो, चाहे वो महिला हो, चाहे वो अनुसूचित जनजाति हो या कोई भी हो। क्योंकि क्या करते थे पहले बहुत ज़्यादा भेदभाव होता था, तो इस भेदभाव को मिटाने के लिए ही क्या लाया गया, समावेशी शिक्षा को लाया गया, जो बहुत ज़्यादा अपने आप में क्या है, एक कह सकते हैं जिसने नवाचार को जन्म दिया है, इसने भेदभाव को खत्म किया है। और जो आज हम सभी साथ में बैठ के अध्ययन कर पा रहे हैं, चाहे वो महिला हो, चाहे वो दिव्यांग हो, चाहे वो किसी भी तरह का बालक हो या बालिका हो, सभी साथ में शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। तो ये क्या है, हमारा समावेशी शिक्षा की एक परिभाषा है और एक सिद्धांत है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। उस समय इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? तो राजीव गांधी जी इसका नेतृत्व कर रहे थे। और ये कब की बात है? ये आपके अठारह सौ छियासी और सतासी की लगभग बात है। आगे देखेंगे, ये क्या है, ये इमेज है जहां पर ये एक ऐसी कक्षा है जहां पर एक शिक्षिका क्या कर रही है, सभी स्टूडेंट्स को समान रूप से पढ़ा रही है, समझा रही है। यहाँ पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं कर किया जा रहा है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, बालिका भी है, बालक भी है, साथ में एक बच्ची है जो क्या है, दिव्यांग है। यहाँ पर भी एक बच्ची क्या है, दिव्यांग है। तो यहाँ पर क्या किया जा रहा है, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जा रहा है। तो अगर हम बात करें तो सन अठारह सौ छियासी की बात है, बार बार ध्यान में आ रहा है अठारह सौ छियासी, ध्यान रखिएगा। जब नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई, आपकी नई शिक्षा नीति आई, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति जब अठारह सौ उन्नीस सौ छियासी, बार बार अठारह सौ आ रहा है, तो जब उन्नीस सौ छियासी आपकी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई, तब ये क्या किया गया, बदलाव किया गया। उस समय आपके कौन थे, ये राजीव गांधी जी थे, इन्होंने इस पर जोर डाला और ये नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई जिस पर विशेष ध्यान दिया गया कि किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा, सभी के लिए समान शिक्षा होगी, एकीकृत शिक्षा होगी। आगे बढ़ेंगे, जैसे हमने क्लासरूम की बात की तो ये क्लासरूम क्या है, ये एक समावेशी शिक्षा को प्रदर्शित कर रहा है। यहाँ पर एक टीचर है जो सभी को क्या कर रही है, समान रूप से शिक्षा दे रही है, किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं कर रही है। तो याद रखिएगा आपकी जो समावेशी शिक्षा है वो कब आई, तो याद रखना है हमको उन्नीस सौ छियासी में आई और उस समय कौन थे आपके, राजीव गांधी जी थे, उन्हीं के संरक्षण में ये किया गया था। अब ये क्या है, समान बालक है, मतलब इसमें सभी प्रकार के लोग होंगे, सामान्य बालक सभी को समझा जाएगा कि किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा, कोई विशिष्ट नहीं होगा, कोई महिला या पुरुष, इस तरह का भेदभाव देखने को नहीं मिलेगा। शैक्षिक रूप से भिन्न बालक, सामाजिक रूप से विचलित बालक, चाहे कोई भी बच्चा हो, अगर वो शैक्षिक रूप से भी भिन्न है, अगर वो उसकी भाषा अलग है, तब भी वो कक्षा में समान रूप से बैठकर अध्ययन कर सकेगा। दूसरा है सामाजिक रूप से विचलित बालक। कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे लोग भीख मांगते रहते हैं गरीबी के कारण, आपको ट्रेन में देखने को मिलेंगे, उन वो कभी पढ़ाई नहीं किए रहते हैं, कभी वो चोर भी होते हैं, तो उनको सुधारा भी जाता है, उसके लिए सुधार गृह भी होता है, तो उनके साथ बिना किसी प्रकार के भेदभाव के शिक्षा दिया जाएगा। दूसरा है जो मानसिक रूप से विचलित बालक होते हैं, जो क्या होता है जिनका आईक्यू लेवल, आप लोग सीडीपी में पढ़ेंगे आईक्यू लेवल, तो आईक्यू जिनका कम होता है ना, आईक्यू क्या करता है, इसे हम मानसिक आयु कहते हैं। जो हमारा ओरिजिनल एज होता है और जो हमारा मेंटल एज होता है, दोनों में डिफरेंस किया जाता है, उसको नापा जाता है। तो मानसिक रूप से जो विचलित बालक होते हैं उनको भी रखा जाता है और शारीरिक रूप से जो भिन्न बालक होते हैं उनको भी इसमें शामिल किया जाता है। तो ये क्या है आपका समावेशी शिक्षा है, ये किसी के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करता है। ये कब आया तो याद रखिएगा, जब राजीव गांधी थे उन्हीं के नेतृत्व में सन अठारह सौ सन उन्नीस सौ छियासी में, आज पता नहीं क्यों बार बार अठारह सौ अठारह सौ हो रहा है, तो ध्यान दीजिएगा उन्नीस सौ छियासी में, ठीक आपके उन्नीस सौ छियासी और सतासी के बीच ये शिक्षा आया, जब नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई थी तब ये बदलाव हमको देखने को मिला था। याद रखना है सन है हमारा उन्नीस सौ छियासी, सुधार लेंगे।
शैक्षिक रूप से भिन्न बालक, अब देखिए इसमें किनको किनको शामिल किया जाएगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो इसमें जो शैक्षिक रूप से भिन्न होंगे, फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो पढ़ते बहुत है और इनको पढ़ाई क्या लगता है, बहुत ज़्यादा बोझ लगता है, तो ये बोझ समझ कर करते हैं। कुछ बच्चों का तबीयत ही बिगड़ने लगता है, बीमार पड़ने लगते हैं, तो इनको भी शामिल किया जाएगा। और कुछ बच्चे पढ़ते, पढ़ने में इंटरेस्टेड होते हैं, तो समावेशी शिक्षा क्या करता है, इनमें कोई भेदभाव नहीं करता है, इन सभी को शिक्षा प्रदान करता है। तो शैक्षिक रूप से भिन्न बालक का मतलब क्या है, जो शिक्षा में क्या करते हो, भिन्नता प्रदर्शन करते हो। शिक्षा में भिन्नता प्रदर्शन करने वाले भी बालक इसमें क्या होंगे, शामिल होंगे। शिक्षा में भिन्नता, शिक्षा में भिन्नता प्रदर्शन करने वाले बच्चे बच्चे शिक्षा में भिन्नता नोट भी करते चलेंगे आप लोग। हर चीज़ आपको पीडीएफ में मिलना मुश्किल होगा, क्योंकि जो हम कक्षा में जो हमारा इन्वायरमेंट होता है वो बहुत सारी चीज़ों को हमें सिखाता है, तो इसको भी नोट करना है। तो हमने क्या देखा कि शिक्षा में भिन्नता प्रदर्शन करने वाले बच्चे भी क्या होते हैं, इसमें शामिल होते हैं। जैसे कुछ बच्चों का आईक्यू कम होता है, कुछ इंटरेस्टेड होते हैं, कुछ नहीं होते हैं, तभी तो रचना विधि को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया गया है। रचना विधि क्या करता है कि बच्चों में खोज करता बनाता है, उन्हें उन्हें खोजी प्रवृत्ति का बनाता है। अब वो गया जमाना कि बच्चों को हम रटने के लिए मार पीट कर पढ़ाया करते थे। अब जी, अब जो हमारी न्यू शिक्षा नीति है या न्यू एजुकेशन पॉलिसी है जो 2020 में आया है, उसको पढ़िएगा, बहुत बढ़िया पॉलिसी है। इसको भी हम एक नए टॉपिक में कवर करेंगे। आगे बढ़ेंगे। दूसरा क्या है आपका, दूसरा है शारीरिक रूप से भिन्न बालक। अगर बच्चे शारीरिक रूप से भिन्न है, जैसे यहाँ पर एक बच्ची खड़ी है, ये क्या है आपकी नॉर्मल है, लेकिन ये एक और ये आपके दो और ये तीन, ये तीनों बच्चे क्या हैं, शारीरिक रूप से भिन्नता प्रदर्शित कर रहे हैं। कोई दिव्यांग है, ठीक है, इनमें से तीनों क्या है, दिव्यांग है, तब भी क्या कर रहे हैं ये लोग, हमारे समावेशी शिक्षा में शामिल किए जा रहे हैं। मतलब याद रखिएगा, समावेशी शिक्षा बहुत अच्छी शिक्षा है, ये किसी भी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं करता है। चलिए अब और क्या भिन्नता है, तो देखिए ये क्या है, ये बच्चे जो हैं देख नहीं पा रहे, एक बच्चा देख नहीं पा रहा है और एक बच्चा सुन नहीं पा रहा है, तो इस प्रकार के भी जो बच्चे होंगे ना, उन्हें भी इसमें क्या किया जाएगा, शामिल किया जाएगा। तो समावेशी शिक्षा अपने आप में बहुत ही बढ़िया शिक्षा है, ये किसी भी भेदभाव को क्या करता है, जन्म नहीं देता है, बल्कि भेदभाव को ये खत्म करता है। तो हमने देखा कि शारीरिक रूप से भिन्न बालक हो या शैक्षिक रूप से भिन्न बालक हो, उनको भी इस शिक्षा में क्या किया जाएगा, शामिल किया जाएगा।
ये भी क्या है, ये देख नहीं पा रही है, उनके लिए कौन सी विधि आती है, एक आती है ब्रेल लिपि। ब्रेल लिपि भी हम समझेंगे क्योंकि ब्रेल लिपि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। ब्रेल लिपि समझने से पहले अभी आप ये समझिए कि समावेशी शिक्षा में किसको किसको शामिल किया जा रहा है। अच्छा, एक चीज़ अब मैं बता देती हूँ, क्योंकि ब्रेल लिपि आ ही गया है। ब्रेल लिपि क्या है? ब्रेल लिपि एक ऐसी विधि है पढ़ाई की जो बच्चे देख नहीं पाते हैं ना, वो बच्चे क्या करते हैं, उभरा हुआ बिंदु होता है उसके माध्यम से चीज़ों को सीखते हैं। ये हम आगे के कक्षा में समझेंगे। ये भी क्या है, अब आप देखिए कितना बढ़िया है ये चीज़, स्पोर्ट्स में है ये लोग, ये लोग ठीक से चल तक नहीं सकते हैं, लेकिन इसके बावजूद ये क्या कर रहे हैं, स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। मतलब शारीरिक रूप से ये भिन्न है तब भी इनके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जा रहा है और ये भी क्या है, बहुत ज़्यादा खुश हैं अपने इस सारे मूवमेंट में। आगे देखेंगे, सामाजिक रूप से विचलित बालक, हम पढ़ रहे थे ना सामाजिक रूप से विचलित बालक, तो क्या करते हैं बच्चे जो बाल मजदूरी करते हैं, जो क्या करते हैं आ, काम करने लगते हैं, चाहे वो किसी रेस्टोरेंट में, चाहे वो मजदूरी का काम कर रहे हैं, चाहे वो स्टेशन में मांगने का काम कर रहे हैं, सफाई का काम कर रहे हैं, कैसा भी काम कर रहे हो, उन्हें अगर वो बच्चे हैं तो उन्हें क्या मिलेगी, शिक्षा मिलेगी, बिना किसी भेदभाव के समान रूप से शिक्षा इन्हें दिया जाएगा। अब ये ना, ये भारत की कंडीशन है, ये रियल कंडीशन है। पेरेंट्स नहीं होते हैं, कोई बड़ा भाई या बड़ी बहनी क्या करता है, इन्हें संभालता है। तो ये रियलिटी है इस चीज़ की। अगर ऐसे भी बच्चे हैं ना, और एक चीज़ और, अगर आप शिक्षक हैं, अगर ये बच्चे आपके पास पढ़ना चाहते हैं तो आप बिल्कुल उन्हें मना नहीं कर सकते हैं। ये बिल्कुल अवहेलना होगा हमारे किस नीति का, हमारे समावेशी शिक्षा का, हमारी नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति का। हम इनके साथ किसी भी प्रकार का डांट फटकार नहीं कर सकते हैं, बल्कि इनके साथ हम क्या करेंगे, एक मित्रतापूर्वक व्यवहार करेंगे, ताकि हम बच्चों को क्या बना सके, रचनात्मक बना सके। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना बहुत ज़्यादा क्या है, आवश्यक है। अब ये भी क्या कर रहे हैं, शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। अब देखिए, ऐसा नहीं है कि इन बच्चों को पढ़ने का मन नहीं होता है, निश्चित रूप से दिशा हम प्रदान करते हैं, मंजिल ये चुनते हैं। तो हमारा फर्ज क्या है कि कम से कम हम इन्हें सही दिशा दिखाएं, सही रास्ता दिखलाएं। तो ये ऐसे कंडीशन में भी ये बच्चे पढ़ सकते हैं, ये समावेशी शिक्षा के एग्जाम्पल बन सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, पेरेंट्स जेल चले जाते हैं, कुछ ऐसा गलत काम कर लेते हैं जिसका प्रभाव किस पर पड़ता है, बच्चों पर पड़ता है। तो वो बच्चे भी क्या होते हैं, समावेशी शिक्षा में शामिल हो सकते हैं, हम उनके साथ भेदभाव नहीं कर सकते हैं।
ये क्या है, इमेजेस है जो प्रदर्शित कर रहे हैं सिचुएशन को। ऐसा होता है ना कि कभी-कभी हम चीज़ों को थ्योरी में ना देखकर हम उसे लाइव देखें तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। तो यही है सीडीपी का उद्देश्य ही है। सीडीपी कभी आपको रटने के लिए नहीं कहता है। सीडीपी बस हमारे आसपास जो घटनाएं होती हैं, जो चीज़ें हम जो याद रखिए, जो आप किताब पढ़ते हैं वो ऐसे तो नहीं होते कहीं से भी उठा लिए जाते हैं या जिस जो कभी आपने देखा या समझा ही नहीं है। निश्चित रूप से जो हमारे टॉपिक्स होते हैं, जो हमारे सब्जेक्ट होते हैं, हमारे आसपास जो घटना घटती है उसी पर आधारित होते हैं। बस हम उस पर क्या करते हैं, ध्यान केंद्रित नहीं करते हैं, उसे इग्नोर करते रहते हैं। तो ये जो हमारी किताब है इसी पर आधारित है। सीडीपी, जिसे हम चाइल्ड डेवलपमेंट पेडागॉजी कहते हैं, बच्चों पर क्या करता है, अध्ययन करता है। बच्चों के साथ मारपीट करके आप उन्हें नहीं पढ़ा सकते। आप डीएड बीएड किए होंगे तो आपने देखा होगा कि हमेशा आपका टीचर आपसे कहता था कि आप बच्चों के साथ मित्रतापूर्वक व्यवहार करें, आप उनके साथ दोस्ताना व्यवहार करें, आप उन्हें ऐसा ट्रीट करें कि उन्हें पढ़ाई बोझ ना लगे, बल्कि उन्हें ये लगे कि आप बच्चों को क्या कर रहे हैं, खिला रहे हैं, खेल खिला रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। घर में जो भी माहौल होता है उस पर बच्चों पर बहुत बुरा असर पड़ता है, तो इस चीज़ का भी विशेष ध्यान रखें। अगर आप पेरेंट्स नहीं हैं या पेरेंट्स बनने वाले हैं या अभी शादी नहीं हुई है, तो जब भी आप बने तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिए कि अकेले में आप भले मार पिटाई हो जाए, एक दूसरे को पीटिए, लेकिन बच्चों के साथ इस तरह का व्यवहार नहीं करिएगा, क्योंकि इस पर बच्चों पर बहुत बुरा असर देखने को मिलता है। हम लोग को लगता है कि बच्चा बहुत छोटा है, क्या समझेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता। बच्चा हर एक चीज़ को समझता है, बच्चा बोलता नहीं है और उसके जो एक मन होता है ना छोटा सा नाजुक सा, उस पर बहुत ज़्यादा ठेस पहुंचता है। बच्चा इस चीज़ से प्रभावित होता है। तो हमें इस चीज़ का भी क्या करना है, ध्यान रखना है। ये मार पिटाई यही चल रहा है अभी। ये समावेशी शिक्षा का क्या कर रहा है, समावेशी शिक्षा ना इन सब तत्वों का क्या कर रहा है, विरोध कर रहा है। इमेज के थ्रू ये हम समझ रहे हैं कि हाँ, हमारा जो समावेशी शिक्षा है इन सब पर क्या करता है, रोक लगाता है और हम सभी को क्या करता है, समान रूप से शिक्षा देता है। अब हम बात करते हैं मानसिक रूप से विचलित बालक। जिस बच्चे का आईक्यू कम होगा और आईक्यू ज़्यादा होगा वो बच्चे भी क्या होंगे, हमारे समावेशी शिक्षा में शामिल किए जाएंगे। अब देखिए हमने क्या किया, समावेशी शिक्षा को समझा। अब कुछ क्वेश्चन भी हम करेंगे। अब देखिए, अब आप लोग क्वेश्चन ना इजीली सॉल्व कर लोगे, एक बार पढ़ने का प्रयास करेंगे। पहला क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा इंक्लूसिव एजुकेशन उस विद्यालय शिक्षा व्यवस्था एजुकेशन सिस्टम की ओर संकेत करता है। किस विद्यालय की ओर संकेत करता है?
विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को विशिष्ट विद्यालयों के माध्यम से शिक्षा देने के लिए प्रोत्साहित करना गलत बात है। देखिए, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे हैं ना, तो आप उसको विशिष्ट विद्यालय नहीं भेजिए, बल्कि जो सामान्य रूप से जो बालक है ना, ना तो उनको कोई किसी भी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं है, उनके साथ आप समान रूप से बैठाइए। अगर आप उनको विशिष्ट स्कूल में भेजेंगे या विशिष्ट विद्यालय में भेजेंगे तो बच्चों के मन में क्या आएगा, हीनता का भाव आएगा कि हम इनसे अलग हैं, इसीलिए हमें विशेष विद्यालय में भेजा जा रहा है। तो ये बिल्कुल गलत बात है। ये नहीं कि आप लोगों ने देखा कि हाँ मैडम ने बताया था कि पॉजिटिव वर्ड जहाँ पर देखिए प्रोत्साहित, वहाँ पर हम आंसर टिक कर दिए, ऐसा नहीं करना है। यहाँ पर वर्ड लिखा है जो प्रोत्साहित, इसका मतलब ये है कि ये बिल्कुल पॉजिटिव है, पर यहाँ पर उल्टा दिखा है, विशिष्ट विद्यालय लिखा है, तो ये निगेटिव हो गया। तो विशिष्ट विद्यालय के लिए प्रोत्साहित नहीं करता है। ये समान शिक्षा सभी के लिए शिक्षा को क्या करता है, प्रदर्शित करता है। समावेशी शिक्षा में और कुछ ना समझ में आए तो उसका सिद्धांत याद रखिएगा, सभी के लिए समान शिक्षा, बस ये चीज आपको याद रहा तो आप निश्चित रूप से कर लेंगे। केवल बालिका शिक्षा को बढ़ावा देने की आवश्यकता पर बल देती है, गलत। यहाँ पर क्या लिखा है, केवल बालिका, बिल्कुल नहीं। हमारा जो समावेशी शिक्षा है वो ना तो बालक में कोई भेदभाव करता है, ना ही बालिका में किसी प्रकार का भेदभाव करता है। समावेशी शिक्षा क्या करता है, सभी के लिए समान शिक्षा को बढ़ावा देता है, चाहे वो बालक हो, बालिका हो, बुजुर्ग हो, बच्चा हो। वैसे तो बुजुर्ग लोग नहीं पढ़ते हैं, हाँ, पर अगर वो आते हैं तब भी आप उनको शिक्षा दे सकते हैं, चाहे वो सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ हो, मानसिक रूप से कमजोर हो, चाहे वो दिव्यांग हो, चाहे वो अपराधी भी क्यों ना हो, आप उसके उसकी शिक्षा को नहीं छीन सकते हैं। आप लोग शिक्षा का अधिकार पढ़ते होंगे, जो आप लोग पॉलिटी में, आपका पॉलिटी में लिखा हुआ है शिक्षा का अधिकार, मौलिक अधिकार, तो ये क्या है, आपका मौलिक अधिकार है। किसी भी बच्चे से उसके शिक्षा के अधिकार को हम नहीं छीन सकते हैं। तो ये भी बिल्कुल गलत है, ये ऑप्शन भी गलत हो गया। जो सभी निर्योग्य बच्चों को शामिल करता है, निर्योग्य मतलब जो योग्य नहीं है। क्या जरूरी है कि जो योग्य नहीं है सिर्फ हम उन्हीं बच्चों को शामिल करेंगे और जो योग्य हैं उनके लिए अलग सा विद्यालय बनाएंगे? तो ये बिल्कुल गलत बात है। चाहे कोई बच्चा निर्योग्य हो, चाहे वो योग्य हो, हम सभी प्रकार के बच्चों को क्या करेंगे, इसमें शामिल करेंगे। तो ये भी क्या है, निगेटिव पॉइंट हो गया। और हमें क्या बोला, समावेशी शिक्षा किसकी ओर संकेत करता है? तो हमने देखा था कि जो उनकी शारीरिक, बौद्धिक, सामाजिक, भाषिक या अन्य विभिन्न योग्यता स्थितियों को ध्यान में रखे बगैर सभी बच्चों को शामिल करे। ये पॉजिटिव आंसर मिला ना, सभी बच्चों को शामिल करे। तो हमारा जो समावेशी शिक्षा है वो क्या करता है, सभी बच्चों को समान शिक्षा देता है। तो ये हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, फोर्थ होगा।
जैसा कि हमने देखा कि ये क्या है, आपकी समावेशी शिक्षा का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है, ये क्लासरूम है। ये इमेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बालक, बालिका, दिव्यांग, मानसिक रूप से पिछड़े हुए, सामाजिक रूप से पिछड़े हुए सभी तरह के बच्चे आपको देखने को मिल जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा की व्यवस्था की जाती है किनके लिए? सामान्य बालक के लिए बिल्कुल, विशिष्ट बालक के लिए बिल्कुल, दोनों प्रकार के लिए, किसी के लिए नहीं। तो किसी के लिए तो ऐसा है नहीं, और ये दोनों के लिए किया जाता है। तो ये दोनों का आंसर कहाँ लिखा है आपके? सी में लिखा है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? सी हो जाएगा। ये है आपके समान बालक सामान्य रूप से, और ये क्या है? विशिष्ट बालक। ये थोड़े से डिफरेंट है ना, क्योंकि इनका थोड़ा सा इनको प्रॉब्लम है। अब क्या कर रहा है समावेशी शिक्षा? सामान्य बच्चा को और विशिष्ट बच्चे को, दोनों को साथ में क्या कर रहा है? एजुकेशन दे रहा है। तो ये क्या हो गया? ये हो गया हमारा समावेशी शिक्षा। ये दोनों ही हमारे किसमें शामिल है? समावेशी शिक्षा में शामिल है। अगला है, समावेशी शिक्षा का सर्वप्रथम विकास हुआ कहाँ हुआ? तो ये क्वेश्चन करने से पहले हम ये मैप देखेंगे। आप मैप देख के तुरंत समझ जाएंगे कि हमारे शिक्षा का सर्वप्रथम, समावेशी शिक्षा का सर्वप्रथम विकास कहाँ हुआ। तो ये मैप में समझ में आ गया, ये कहाँ का मैप है? तो ये हमारे अमेरिका का मैप है। 19वीं शताब्दी में, अब इसका कुछ डिस्कशन भी हम देखेंगे, पॉइंट्स को देखेंगे। 19वीं शताब्दी में अमेरिका तथा यूरोप में अपंग बालकों की, अब हम लोग अपंग वर्ड यूज नहीं कर सकते, अब हम दिव्यांग वर्ड ही यूज करेंगे। तो 19वीं शताब्दी में अमेरिका तथा यूरोप में अपंग बालकों की समावेशी शिक्षा हेतु क्रमबद्ध प्रयास प्रारंभ हुआ। कहाँ कहाँ? आपके एक तो अमेरिका में और एक यूरोप में। विशिष्ट शिक्षा के जन्मदाता यूरोप के चिकित्सक ही थे। याद रखिएगा, विशिष्ट शिक्षा के आपके जन्मदाता कौन थे? यूरोप के ही चिकित्सक थे। लेकिन बाद में क्या हुआ था? बाद में जो अमेरिका थे उस पर बहुत ज्यादा जोर डाले, उन्होंने इस पर बहुत ज्यादा मेहनत किया और इस शिक्षा को आगे बढ़ाया। तो विशिष्ट शिक्षा के जन्मदाता यूरोप के चिकित्सक ही थे, परंतु अमेरिका वासी समय समय पर यूरोप में शारीरिक रूप से बाधित बालकों के लिए समावेशी शिक्षा के विकास से संबंधित ज्ञान ग्रहण करते रहे। यूरोप थोड़ा सा रुक गया, लेकिन जो अमेरिका था वो क्रमबद्ध रूप से इन पर काम करते रहे। तो इसीलिए क्या कहा जाता है? इसीलिए कहा जाता है कि समावेशी शिक्षा का सर्वप्रथम विकास कहाँ हुआ? तो याद रखिएगा आपके अमेरिका में हुआ। हमने देखा ना कि जन्मदाता आपका यूरोप था, लेकिन बाद में उन्होंने ध्यान नहीं दिया। बाद में क्या किया, आपके अमेरिका जो थे वो क्रमबद्ध तरीके से समय समय पर इस पर ध्यान केंद्रित करते रहे और अंत में इन्होंने समावेशी शिक्षा को जन्म दिया।
अगला क्वेश्चन है, विशिष्ट बालक होते हैं प्रतिभाशाली बालक, मंदबुद्धि बालक, बाधित बालक या ये सभी बालक। तो देखिए प्रति-, प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं, जो बहुत ज्यादा टैलेंट होते हैं ना, वो भी बोलते हैं ना ज्यादा ही होशियार है वो, तो ज्यादा ही जो होशियार हो जाता है, कोई भी चीज एक सीमा से ज्यादा हो तो वो ठीक नहीं होती है। तो कोई ज्यादा ही होशियार हो जाता है तो वो भी क्या होगा आपका विशिष्ट बालक होगा। कोई ज्यादा ही कमजोर होगा तो वो भी क्या होगा आपका विशिष्ट बालक होगा। और बाधित बालक का तो मतलब ही है कि वो किसी न किसी रूप में परेशान है। ये क्या है आपके ज्यादा ही होशियार बच्चे हैं, ये आपके क्या हैं बाधित बच्चे हैं, और ये जो बच्चा है ये मंदबुद्धि बच्चा है। तो ये सभी क्या है आपके विशिष्ट बालक में शामिल किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चे के लिए लागू है? तो याद रखिएगा 6 से 14 वर्ष के जो बच्चे होते हैं उनके लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम लागू किया गया। एकदम ध्यान में बैठा लीजिए कि जो 6 से 14 वर्ष के बच्चे होंगे उनके लिए ये अनिवार्य शिक्षा लाया गया है। इन पर हम रोक चाह के भी बिल्कुल नहीं लगा सकते, आप बिल्कुल भी उन पर नहीं रोक सकते, आप नहीं कह सकते कि आप शिक्षा ग्रहण नहीं करोगे। ये क्या है आपके 6 वर्ष के बच्चे हैं और ये आपके 14 वर्ष के बच्चे हैं, 14 इयर्स के बच्चे हैं और ये 6 ईयर एज के बच्चे हैं। तो इनके लिए 6 से आपका जो 14 वर्ष के बच्चे हैं इनके लिए शिक्षा लाई गई है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 लागू नहीं होता किस पर? निःशक्त बच्चों पर लागू होता है, 6 से 14 आयु वर्ष के बच्चों पर लागू होता है, 14 से 18 वर्ष के बच्चों पर लागू नहीं होता है, क्योंकि सिर्फ आपकी ये दो एज के बच्चों के लिए ही बात किया गया है। बच्चों की नियमित उपस्थिति ये अलग मैटर है। आंसर आपका क्या हो जाएगा, नहीं किया गया है तो आपके 14 से जो 18 वर्ष के बच्चे हैं उनके लिए ये नहीं किया गया है। अगला क्वेश्चन है, निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 में अनिवार्य शब्द का अर्थ है। अनिवार्य शब्द का अर्थ ये है कि आप बच्चों पर किसी भी प्रकार का रोक नहीं लगाएंगे। केंद्र सरकार दाखिले उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा को पूर्णता सुनिश्चित करना, उचित सरकार दाखिले उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा की पूर्णता सुनिश्चित करेगी। दंडात्मक कार्य से बचने के लिए अपने बच्चों को विद्यालय भेजने के लिए अभिभावकों पर अनिवार्य रूप से जोर डाला गया, ये निगेटिव है। अनिवार्य शिक्षा सतत परीक्षण के माध्यम से परिवार, अ, प्रदान की जाती है। आपका क्या अर्थ है निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अर्थ?
देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, आपका ए होगा, क्योंकि केंद्र सरकार जो होगी वो बच्चों की दाखिले की उपस्थिति और प्रारंभिक शिक्षा को पूर्णता क्या करेगी, सुनिश्चित करेगी। आप एट्थ क्लास तक बच्चों पर रोक नहीं लगा सकते हैं। ये भी सही है आपका, जरूरी नहीं कि केवल केंद्र सरकार ही करे, ठीक है, तो इसको हम नहीं लेंगे फर्स्ट में। उचित सरकार और अनिवार्य शिक्षा सतत परीक्षण के माध्यम से की जाएगी, ये भी आंसर सही था आपका, ये भी सही था, ये भी सही था, लेकिन इनमें से जो सबसे बेस्ट है वो आपका क्या है, अनिवार्य शिक्षा सतत परीक्षण के माध्यम से। तो अनिवार्य शिक्षा सतत परीक्षण के माध्यम से प्रदान की जाएगी। सतत परीक्षण मतलब टाइम टाइम पर हम इनका क्या करेंगे, परीक्षण करेंगे। दोनों ही सही था, लेकिन यहाँ पर उचित सरकार और केंद्र सरकार दे दिया है, दोनों को अलग कर दिया है, तो आंसर क्या होगा आपका, डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी के लिए विद्यालय में सभी की शिक्षा निम्नलिखित में से किसके लिए प्रचार वाक्य हो सकता है? तो ये ऐसा हमने कुछ पढ़ा नहीं है, सशक्तिशील शिक्षा, सहयोगात्मक शिक्षा, पृथक शिक्षा। हमने पढ़ा कि जो समावेशी शिक्षा था उसी का ये सिद्धांत था, सभी के लिए समान शिक्षा। याद रखिएगा इसका क्या सिद्धांत था, सभी के लिए समान शिक्षा। तो ये क्या है, इसका फॉर्मूला है या सिद्धांत है, सभी के लिए समान शिक्षा। अगला क्वेश्चन है, एक समावेशी कक्षा में किसी शिक्षिका की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है बच्चे के माता-पिता के व्यवसाय को जानना। ये तो यहीं पर निगेटिव है, व्यवसाय जानकर वो क्या करेंगी। सुनिश्चित करना कि प्रत्येक बच्चे को अपनी संभावना को प्राप्त करने का अवसर मिले, बस आगे नहीं जाना, इससे बेस्ट आंसर कुछ हो ही नहीं सकता। अगर वो टीचर क्या कर रही है, सुनिश्चित कर रही है कि कोई बच्चा, हर बच्चे को परख रही है कि किसी बच्चे की क्या कमजोरी है, उसका क्या वीक पॉइंट है, क्या स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, अगर वो उस चीज़ को ध्यान में रखकर स्टडी करा रही है तो इससे बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता। उस बच्चे का विकास बहुत बेहतरीन तरीके से होगा। कक्षा के लिए ऐसी योजना बनाना कि प्रत्येक बच्चा समान गति से आगे बढ़े। पहली बात तो कोई भी बच्चा समान रूप से नहीं सीखता है, सभी बच्चे के सीखने की जो क्षमता होती है, समझने की क्षमता होती है, वो अपने आप में अलग होता है। हर बच्चा समझता है, लेकिन बस ये होता है कोई बच्चा जल्दी समझता है, कोई देर से, कोई किसी और विधि से, तो कोई किसी और विधि से। तो यही है कि हम सभी बच्चे के लिए एक विधि अपना नहीं सकते हैं। इसीलिए क्या करना, सुनिश्चित करना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे को अपनी संभावना, हो सकता है कि वो बच्चा पढ़ाई ना करके एक बहुत बेहतरीन पेंटर बनना चाहता हो, हो सकता है कि वो एक खोजकर्ता बनना चाहता हो, तो हम सभी पे पढ़ाई नहीं थोप सकते हैं।
और शिक्षा का मतलब हमने भले ही एक किताबों तक सीमित कर दिया है, पर शिक्षा का मतलब ही होता है किसी इंसान को बनाना। शिक्षा क्या करता है? किसी इंसान को बनाता है, उसकी संभावना, उसके लक्ष्य तक पहुंचने में मदद करता है। यह सुनिश्चित करना कि शिक्षिका कक्षा को मानक निर्देश दे रही है कि नहीं, ये सब निगेटिव पॉइंट्स है, इस पर नहीं जाएंगे। इस इमेज का अर्थ क्या है? अगर एक शिक्षिका ना प्रत्येक बच्चों पर ध्यान दे, उसकी संभावनाओं को समझे, तो निश्चित रूप से हर बच्चा क्या होगा, हर बच्चा विकास करेगा और सही दिशा में विकास करेगा और वो सामान्य बच्चा होगा। फिर उसके लिए किसी भी प्रकार के निगेटिव वर्ड का यूज या विशिष्ट बालकों का यूज नहीं किया जाएगा। समावेशी शिक्षा के सिद्धांत पर आधारित है क्या? सामाजिक अस्तित्व एवं वैश्वीकरण नहीं, विश्वबंधुता नहीं, सामाजिक संतुलन नहीं, समता और समान अवसर। हमने पढ़ा ही था समावेशी शिक्षा का मतलब क्या होता है, समता यानी वही समान, सभी के लिए समान अवसर, सभी के लिए समान शिक्षा। तो आंसर हो गया आपका डी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन समावेशी शब्द को सर्वाधिक रूप से उपयुक्त रूप से परिभाषित करता है? विशेष विशेष आवश्यकता वाले बालकों को विशिष्ट विद्यालय में शिक्षा देना नहीं, उनको सामान्य बालकों के साथ ही रखना चाहिए। विशेष आवश्यकता वाले बालकों को विद्यालय में विशिष्ट कक्षा में शिक्षा देना, आप बच्चों को उसी स्कूल में पढ़ाओगे लेकिन उनके लिए आप अलग कक्षा बनाओगे क्या? नहीं, इससे बच्चों में हीनता आएगा। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को सामान्य कक्षा में अधिकतम समय देना, मतलब आप इसका मतलब क्या जता रहे हो कि हाँ तुम नॉर्मल हो तो रुको, पहले मैं बाद में आपको पढ़ाऊंगा, पहले मैं इनको पढ़ा लूँ। तो बच्चे के मन में क्या आएगा कि वो जल्दी सीख जा रहा है, मैं जल्दी नहीं सीख पा रहा हूँ, इसलिए टीचर मुझे एक्स्ट्रा टाइम दे रहा है। टीचर किसी भी बच्चे के साथ कोई भेदभाव नहीं करेगा, वो समान रूप से क्या करेगा, उन्हें सभी को समझाएगा, भले ही वो उन बच्चों को समझते हुए विधि अलग-अलग यूज कर सकता है, लेकिन ये जो हम कहें कि उनके लिए अलग से कक्षा, अलग से शिक्षण, तो ये गलत होगा। विशेष आवश्यकता वाले बालकों को सामान्य कक्षा में पूरे समय शिक्षा देना, विशेष आवश्यकता वाले बालकों को सामान्य कक्षा में पूरे समय शिक्षा देना, क्या ऐसा करना सही रहेगा? विशेष आवश्यकता वाले बालकों को सामान्य कक्षा में अधिकतम समय देना, हाँ ये सही हो सकता है। जैसे हमने विधि की बात की ना कि विशेष आवश्यकता वाले बालकों को सामान्य कक्षा में आप क्या कर सकते हैं, उन्हें थोड़ा ज़्यादा समय दे सकते हैं क्योंकि वो उनका आईक्यू कम है, तो आप क्या कर सकते हैं, अलग-अलग विधियों का प्रयोग कर सकते हैं, भले ही उसके लिए आपको ज़्यादा समय लगे। तो आंसर क्या होगा? आंसर आपका सी होगा, डी नहीं होगा, बी नहीं होगा, ए नहीं होगा।
अगला क्वेश्चन है, एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को क्या करना चाहिए? तैयार नहीं करना चाहिए, निगेटिव वर्ड। कभी-कभी तैयार करना चाहिए, निगेटिव वर्ड। सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए, बिल्कुल पॉजिटिव आंसर है। तैयार करने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए, क्या है आपका? निगेटिव है। आंसर आपका क्या हो गया? थर्ड हो गया। सक्रिय रूप से आंसर क्या करना चाहिए, या जो आपका एक योजना है उसको सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, एक समावेशी कक्षा में शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो याद रखिएगा, इसका आंसर आप लोग खुद बताइएगा। एक समावेशी शिक्षा में निश्चित रूप से बच्चों के साथ भेदभाव नहीं करना चाहिए, समान रूप से उनको शिक्षा देना चाहिए, भले ही आप अलग विधि का प्रयोग करें, लेकिन ये नहीं कि आप विशिष्ट बच्चे जो हैं आप उनके लिए विशिष्ट कक्षा लगाएं। तो इसका आंसर आप खुद कमेंट बॉक्स में देंगे, क्योंकि मैं पढ़ा चुकी हूँ। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शिक्षा उपलब्ध कराई जानी चाहिए, विशेष विद्यालय में नहीं, विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षकों द्वारा नहीं, अन्य सामान्य बालकों के साथ, ये बिल्कुल सही है। विशेष विद्यालयों में विशेष बच्चों के लिए गलत। क्या करेंगे हम? अन्य सामान्य जो बच्चे होंगे उनके साथ हम इन्हें क्या करेंगे? शिक्षा ग्रहण करवाएंगे। अगला क्वेश्चन है, डिसलेक्सिया किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा डिसलेक्सिया जो है वो आपके पठन विकार से संबंधित है। जब बच्चे क्या करते हैं, उल्टा पुल्टा पढ़ते हैं, वर्ड को अच्छे से नहीं पढ़ पाते हैं, तो हम उसे क्या कहते हैं? डिसलेक्सिया कहते हैं। ये एक पठन विकार से संबंधित समस्या है, याद रखिएगा, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है डिसलेक्सिया। इससे रिलेटेड हम टॉपिक पढ़ेंगे, डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया, डिसलेक्सिया, ये सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो हम इसको देखेंगे। ये सब आपके अलग टॉपिक हो जा रहे हैं, ये सभी को हम, ये मोटिवेशन, ये जो होता है ना अभिप्रेरणा और किसी बच्चों को प्रेरित करना, मोटिवेशन, ये बहुत अच्छा टॉपिक है, इसको हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। आज हमने समावेशी शिक्षा को समझा, हमने देखा कि समावेशी शिक्षा सभी के लिए समान शिक्षा को बढ़ावा देता है, ये किसी प्रकार से कोई भेदभाव नहीं करता है। कल मिलेंगे हम नए टॉपिक के साथ, आज के लिए इतना ही, थैंक यू.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।